हेलो, हाय, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है आज के इस नई वीडियो में। जो आज स्टॉक के बारे में बोलूँगा वो स्टॉक का नाम है Atul auto limited. Auto sector में काफ़ी कुछ स्टॉक्स दिए थे जो रिसेंटली काफ़ी अच्छे परफॉर्म मार्च अप्रैल में मदरसन सुमी, टाटा मोटर्स और भी कुछ थे शायद, ठीक है, तो कुछ अच्छे परफॉर्म हुए। ये Atul Auto मार्च के लो से लेके अभी तक उसमें क्या चल रहा है और क्या नहीं चल रहा है, ये सब हम इस चार्ट में देखेंगे, इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। जैसे कि जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं उनके लिए कि जो भी मेरे वीडियोस होते हैं वो सब एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। आप जो भी करोगे तो उसमें सब बाई और सेल जो भी आप करोगे इस वीडियो के बेसिस पे तो सब आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं डेली से। ये आपके सामने जो है Atul Auto लिमिटेड, ये है डेली चार्ट, ठीक है। इसमें काफ़ी कुछ पैटर्न्स दिख रहा है, काफ़ी कुछ बॉटम दिख रहा है। तो जिस किसी ने स्टॉक होल्ड में रखा है या तो जो भी कोई करना चाहेगा उसके कुछ लेवल्स हो गए, लेवल्स के बाद ही आप ट्रेड कीजिए जो भी करना चाहोगे, ठीक है। पहली बात तो मैं स्टार्ट करता हूँ, ये जो लास्ट कैंडल था ना, ये जो लास्ट कैंडल है काफ़ी इंटरेस्टिंग सा कैंडल है। अभी इसको काफ़ी नाम दे सकते हैं आप, पर एनीवे वो नाम देने से कुछ फ़ायदा नहीं, क्योंकि कैंडल से इसका रिवर्सल हमेशा देखना है, जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक कैंडल था, ये नहीं, ये भी नहीं, चलो जाने दो। अभी इसका पहली बात तो मैं आपको ना डेली में दिखा देता हूँ आपको, इसमें काफ़ी कुछ है तो ज़रा ध्यान रख लीजिए। इसके ना ये डेली में बॉटम दिख रहे हैं, ठीक है, जो मैंने एरो किया ना ये, तो इसके बॉटम जो बन रहे हैं, अगर मैं सेव करता हूँ तो इसको ये बॉटम्स हो रहे हैं hundred and eighty two rupees forty, ये एटी टू फिफ्टी और ये एटी टू, ठीक है। तो ये आपको दिख रहा है triple bottom Atul auto limited का। ये वीडियो का कंक्लूजन मैं एंड में दूंगा क्योंकि इसमें मैं काफ़ी टाइम से देख रहा था, उसमें काफ़ी कुछ दिख रहा है, इसीलिए ये जो डाउटफुल मार्केट है उसमें भी मैं दे रहा हूँ, बट कुछ लेवल्स के बाद, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, कुछ लेवल्स के बाद। और लेवल यहाँ पे है वो हाईलाइटेड लेवल, इसका मैं एक्सप्लेन करूँगा थोड़ी देर में करूँगा, पहले मैं आपको जो सामने दिख रहा है वो दिखा देता हूँ। तो याद रखिए ये जो लेवल है हंड्रेड एंड एटी टू रुपीज़, ये बॉटम दिख रहा है पहली बात तो, ठीक है। ये ट्रिपल बॉटम हो गया है ऑलमोस्ट, एक दो तीन नहीं फोर बॉटम्स हो गए, ठीक है। और ये जैसा कि मैं आपको ये बोला, ये कैंडल, ये कैंडल इसे इतना इंपॉर्टेंट हो रहा है क्योंकि इसके चार बॉटम हो रहे हैं, चार बॉटम के बाद ये फॉलोअप कैंडल है, एक ये हो गया। तो दूसरा आपको दिख रहा है यहाँ पे ये भी एक लाइन है और मैं आपको थोड़ी देर में कनेक्ट कराता हूँ क्योंकि जो पहले सामने है स्मॉल टर्म मीडियम टर्म जो भी बोलिए वो सामने है, उसको मैं क्लियर करा देता हूँ। पहली बात तो मैं इसके पॉसिबिलिटी बताऊँ, तीन बॉटम और वो कैंडल, और इसमें एक देखने गया ना मैं फिर से एक ड्रॉ कर रहा हूँ ट्रेंड लाइन। जैसे कि जो भी कोई स्टॉक बाई करता है तो आपको शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म आपके ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या होने चाहिए, जैसे कि मैं आपको इसके पहले भी बताया ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है आपको, और ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने के बाद ही आपको समझेगा कि मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए। तो अभी फिर से अभी ये जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ हुआ है आपके सामने, एक आपको दिख रहा है यहाँ पे एक हो गया कैंडल, लोग स्किप करेंगे।
ठीक है, यहाँ पे एक कैंडल हो गया, फिर बाद में यहाँ पे एक हो गया, ये इसका मैंने बॉडी लिया है, इसका टेल नहीं लिया, ठीक है, और यहाँ पे मैंने कैंडल लिया, तो ये तीन कैंडल है। तो ट्रेंड लाइन का ये होल्ड रखा है, तो अभी तो तीन हो गए, बॉटम्स हो गए और कैंडल हो गया और ट्रेंड लाइन होल्ड रखा है, ठीक है। तो इसके जो भी चीज़ होना है 180 के बाद, 180 के बाद अगर टू बी सेफर साइड अगर 175 तो भी 175 रुपीज़ का लेवल्स होना चाहिए। जो भी होना है वो 175 के बाद ही होगा, ठीक है, क्योंकि मैं हमेशा थोड़ा नीचे रखता हूँ, कोशिश करता हूँ ताकि अपने स्टॉप लॉस या तो खा के निकल नहीं जाए ऊपर स्टॉक, ठीक है। तो ये लेवल्स हो गए आपके सामने। तो I hope मैंने क्लियर करा दिया है इसमें। इसमें मेरा और एक पैटर्न दिख रहा है, वो पैटर्न दिखने के बाद काफ़ी कुछ है। एनीवे अभी आपको जो लाइन पे ध्यान देना है, जैसे कि मैं स्टार्ट में बताया था ये, ठीक है, जो है 199 तो दो सौ रुपये पकड़ सकते हो। और ये जो मैंने डार्क किया है, शायद किसी को दिखा है या नहीं दिखा है, चलो मैं डार्क कर देता हूँ। तो अभी कौन सा लाइन देखना है आपको, ये 200 का एक लाइन ये देखना है, और ये जो एक लाइन है ना, ये लाइन देखना है, ठीक है। मैं अभी तो I hope मैंने क्लियर किया है, ये दो लाइन देखना है। अभी इसमें मेरा एक पैटर्न बन रहा है, पैटर्न बनने के बाद मतलब अभी इसमें ना आपको मेरा सब पॉसिबिलिटीज दिखाता हूँ। ये मेरा कप हो गया है, मेरा कप मतलब ये चार्ट में जो कप दिख रहा है ना, ये कप हो गया है, ठीक है। और इसके हैंडल्स होने के इसमें दो प्रोबेबिलिटी है, दो पॉसिबिलिटीज़ है, प्रोबेबिलिटी पॉसिबिलिटीज़ दोनों हो गए कि देखो ये एक हैंडल होता चाहिए, होना चाहिए था, ठीक है, ये एक हैंडल होना चाहिए था, बट ये हैंडल एक्सटेंड हो गया है या नहीं हो गया, इसलिए मैं वेट कर रहा हूँ, ब्रेकआउट के बाद बेटर है, ठीक है। तो जैसा कि मैं आपको दो चीज़ बताया, एक या तो ये हैंडल होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे जो मैंने किया है, और या तो मैंने हैंडल को एक्सटेंड कर दिया है। तो एनीवे ये हैंडल अभी फ़िलहाल तो हम पकड़ के चले गए, और हैंडल का जो ब्रेकआउट है वो 200 के ऊपर ब्रेकआउट है। तो जब तक ये दो सौ रुपये स्टॉप प्लस, मतलब दो सौ रुपये स्टॉप प्लस नहीं, सॉरी दो सौ रुपया ब्रेक करेगा नहीं ये स्टॉक, तब तक इसमें कुछ नहीं करना है फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। या तो अतुल लिमिटेड, Atul Auto लिमिटेड जिस किसी ने स्टॉक बाई किया है, या तो जो भी कि जिस जिस किसी का भी नज़र है, मुझे स्ट्रॉन्ग बेस लग रहा है इसका यहाँ पे, बट बेस पे भी मत जाइए क्योंकि बेस पे आने तक क्या रिवर्सल होता है क्या रिवर्सल नहीं होता है वो सब बाद में देखेंगे, ठीक है। ये हो गया स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग मतलब बेस काफ़ी अच्छा दिख रहा है। मैं आपको वीकली में लेके जाऊँगा तो वीकली में भी कनेक्ट कराऊंगा। ये जो बेस होता है एक सौ पचास रुपये के आसपास होता है। तब इसमें से कुछ कुछ कैंडल्स लिए हैं मैंने, कुछ कुछ कैंडल्स नहीं लिए क्योंकि मुझे मैक्सिमम कैंडल में काउंट कर रहा हूँ कि कितने कैंडल्स में कनेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो फिर से ये बेस पे आने के बाद इसका मतलब ये नहीं कि आपको लेना है, बेटर रहेगा कि हम ब्रेकआउट पे ट्रेड करेंगे। जो ब्रेकआउट का लेवल आने वाला है दो सौ रुपया, ठीक है, ये दो सौ रुपये का लेवल्स हो गया ब्रेकआउट का। और जो मैंने आपको स्टार्ट में बताया था यहाँ पे जितने भी पॉसिबिलिटीज़ आपको बताया था, ये ये ट्रेंड लाइन बताया, बाद में ये एरो का बॉटम बताया और ये आपको ये बताया, तो इसका आपको स्टॉप लॉस पकड़ना है hundred and seventy five rupees, तो पच्चीस रुपये का स्टॉप लॉस बनता है। I hope मैंने जो स्टार्ट में बताया था कौन से बेस पे मैंने इतना स्टॉप लॉस रखा है, तो जो भी कोई स्टॉक लेते हैं, ठीक है, वो स्टॉक लेने के बाद आपको ये ऐसे बेस फॉर्म करना है तो ऐसे बेस देखना है। हिल गया।
ऐसे बेस देखना है आपको, जो भी चीज़ वो सब देखना है आपको, ताकि आपको पता चले कि आपका जो स्टॉक है वो स्टॉक का फॉर्मेशन कहाँ पे स्ट्रॉन्ग है, वो हिसाब से अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कीजिए या तो अपना रखिए। तो 200 के ऊपर ट्रेड करना है, 175 के आसपास इसका स्टॉप लॉस होना चाहिए। 200 के ऊपर फिर से दो या तीन दिन, ओके। Atul Auto लिमिटेड का मंथली टाइम फ्रेम है। मंथली टाइम फ्रेम में दिख रहा है आपको ये जो ग्रीन कलर है ना, काफ़ी स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड है। तो जो भी कोई स्टॉक देखता है आपको पता करना है कि भाई मेरा स्टॉक जा किधर रहा है, तो स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड है, ठीक है। ये डाउन ट्रेंड का देखो अभी ये है 2015 में जो सात सौ इक्कीस रुपये था, सात सौ इक्कीस रुपये से लेके अगर मैं इसको मार्च, जैसे मैं स्टार्ट में बताऊँ, मार्च में इसका लो था कहाँ पे एक सौ सोलह रुपया। तो जो भी कोई स्टॉक रखा है वो तो लुट गया, राइट, सात सौ रुपये से लेके एक सौ सोलह रुपया। तो मैं एक चीज़ आपको आपको और बता दे रहा हूँ कि ये जो ब्राउन लाइन है, जो मार्च का जो रिवर्सल, रिवर्सल बोले क्योंकि रिवर्सल हम पहले फाइंड आउट नहीं कर सकते, ये सब बाद में होता है। तो एक बस मैंने मंथली टाइम फ्रेम लिया, तो मंथली टाइम फ्रेम में मुझे यहाँ पे इसका लो दिखा था, वो सॉरी ये नहीं, इसका जो बेस दिखा 2013 का नाइन्टी रुपीज़ है, नाइनटीन नाइन्टी फाइव। तो एनीवे ये अभी छोड़ दो उसको, उसको कुछ कर नहीं सकते। तो रहा सवाल ट्रेड करेंगे ब्रेकआउट के बाद, आपको मैंने बताया कि ये स्टॉक काफ़ी डाउन डाउन ट्रेंड में चल रहा है, काफ़ी अच्छा खासा डाउन ट्रेंड, ठीक है। पर इसमें पॉसिबिलिटीज़ है और कुछ चीज़ है, जैसे कि मैं आपको स्टार्ट में बताया। तो अभी मैं जो फॉर्मेशन बोला था स्टार्ट में उसका मैं बता रहा हूँ आपको। तो ये आपके सामने है, देखो ये जो ग्रीन लाइन का मैंने जो आपको स्टार्ट में कनेक्शन बता दिया है, ठीक है। और दूसरा चीज़ मैंने ये बताया कि आपको ये जो ब्राउन लाइन है आपको दिख रहा है, ब्राउन लाइन एक चैनल है, चैनल में मेरा वुल्फ भी मुझे दिख रहा है, आपको मैं आपके सामने ड्रॉ करूँगा, ठीक है। तो पहली बात तो मैं ये चैनल का पहले बता देता हूँ, बाद में वुल्फ का बताता हूँ। तो आपको ये होप्स हो ये ग्रीन लाइन जो मैंने स्टार्ट में बताया था आपको, जो मैंने दो सौ रुपये का लेवल बताया था, एक दो सौ रुपये का लेवल देखो यहाँ पे ना 2019 में इसके बेस थे, यहाँ पे दो सौ रुपये का बेस था और ये ब्रेकडाउन देने के बाद दो सौ रुपये जाने के बाद एक सौ बीस रुपये गया, ठीक है। इसीलिए ये स्ट्रॉन्ग दो सौ रुपया होने वाला है आने वाले दिनों में रेजिस्टेंस। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये इतना स्ट्रॉन्ग लेवल क्यों है। तो जो भी कोई स्टॉक देखता है आपको ये चीज़ फाइंड आउट करना है कि इसका स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस कहाँ पे है, स्ट्रॉन्ग बेस कहाँ पे है। तो I hope मैंने डेली में आपको बता दिया इसका स्ट्रॉन्ग बेस क्या है, दो बताया स्ट्रॉन्ग बेस, राइट। एक ये पिंक लाइन क्लेरिफाई किया है और एक ये ग्रीन लाइन क्लेरिफाई किया है। तो जिस किसी ने मिस करके यहाँ पर आ गया रह गया तो पीछे जाके एक बार देख लेना कौन से बेसिस पे बताया गया है। तो ये हो गया। तो इसीलिए इसको ट्रेड करने दीजिए दो सौ रुपये के ऊपर दो या तीन दिन, ठीक है। घाई नहीं करना ट्रेड करने में। इसमें आते हैं हम हमारा जो मेरा वुल्फ का जो मैंने आपको टारगेट बोला था, राइट, तो अभी मैं आपको काउंट बता रहा हूँ वुल्फ का। ये एक हो गया यहाँ पे, मैंने वीडियो पॉज किया था कुछ जिसमें मैंने बेस बनाया है, ठीक है। तो आपको मैं ना दिखा देता हूँ, ये जो है ना यहाँ पे, ये जो बॉटम में लोअर चैनल के है, ये नंबर वन हो गया, काउंट वे बता रहा हूँ मैं, ये एक हो गया, ठीक है। और यहाँ पे जो आता है ये दो हो गया, और यहाँ पे जो होता है ये तीन हो गया, और यहाँ पे होता है अपना चार, ठीक है, चार हो गया, और ये पांचवा, पांचवा जो पांचवा जो लाइन है ना, ये ब्राउन लाइन जो लोअर चैनल का है, उसके अंदर जो ट्रेड होना चाहिए, ये पांचवा कैंडल ट्रेड होने लगा है, ठीक है। तो एनीवे ये पांच अपने कैंडल हो गए, और इसका मैं आपको टारगेट बता देता हूँ। अब एक दो तीन चार, चलो ये हो गया हमारा टारगेट, ठीक है। ये जो टारगेट होता है पिंक लाइन का टारगेट, तो अगर दो सौ रुपये के ऊपर ये ट्रेड करता है तो अभी तक शायद आपको शायद नहीं मतलब कुछ डाउट रहेगा तो पूछ लेना। मैंने इसमें काफ़ी बनाया क्योंकि मुझे कुछ क्वेरी आया था कि आप काउंट बताते हो तो ज़रा जल्दी जल्दी हो जाता है, तो मैंने पूरा लाइन ही ड्रॉ कर दिया इसमें। तो अब रहा टारगेट का सवाल, अगर ये दो सौ रुपये के ऊपर ट्रेड करता है, ठीक है, फिर से दो या तीन दिन दो सौ रुपये का ट्रेड करता है तो उसके बाद सीधा टारगेट पे मत पहुँचिए, क्योंकि इसके पहले डिप्स भी आएगा। जब डिप्स आते हैं लोगों का बहुत टेंशन आ जाता है। तो दो सौ रुपये के बाद दो सौ बीस से लेकर दो सौ तीस रुपये जाने का पॉसिबिलिटी है। मैं आपके सामने जो बेस ड्रॉ किया है पहले का, ये थोड़ा ही लिया है, पर दो सौ बीस दो सौ तीस इनफ हो जाएगा फिलहाल, ठीक है। तो अभी आपको रिस्क कितना हो गया, हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव, पच्चीस रुपये का रिस्क और पच्चीस रुपये target, one raise to one हो गया स्ट्रेट अवे, क्या परसेंटेज वाइज नहीं जा रहा हूँ। दो सौ बीस से लेके दो सौ तीस, उसके बाद जो ग्रीन लाइन, जो ग्रीन लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसा कि मैं आपको मंथली बताया था, एकदम स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड में चल रहा है। तो अगर ये आज के डेट में देखने गए ना तो इसका लेवल आता है टू हंड्रेड एंड फोर्टी नाइन, तो दो सौ चालीस से दो सौ पचास नेक्स्ट। इसका ओवरऑल मुझे एक्सपेक्टेड है टारगेट इसका पिंक लाइन, पिंक लाइन होता है टू हंड्रेड एंड एटी थ्री, तो दो सौ अस्सी से लेके दो सौ नब्बे रुपये का टारगेट होता है। इसमें मुझे कुछ और दिखा है, मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। तो I hope अभी तक आपको स्टॉप लॉस टारगेट वगैरह सब बता दिया। मैं एकदम स्ट्रांग है कि जब ये पिंक लाइन पे जाता है, कौन सा पिंक लाइन, अभी बहुत सारे पिंक लाइन हो गए यहाँ पे, ये जो पिंक लाइन है ना इसका स्ट्रांग बेस है एक सौ पचास के आसपास। एक सौ पचास मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि आप एक सौ पचास पे आएगा तो ट्रेड का मौका देखिए, ट्रेड का मौका नहीं तब देखेंगे क्या रिवर्सल आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक है। इसको बेटर है कि ट्रेड ब्रेकआउट पे करेंगे। तभी मुझे इसमें स्ट्रॉन्ग कुछ चीज़ दिख रहा है, बट वो बहुत दूर हो जाएगा। पर मैं एक बता देता हूँ कि आपको पॉसिबिलिटीज़ क्या है और प्रोबेबिलिटीज़ क्या है। जैसे कि मैं आपको एफ एस एल और काफ़ी सारे चीज़ में बताया जो मेरे वुल्फ व्यू के टारगेट अचीव होने के बाद जो और बनते हैं, तो आपको फ्रेश टारगेट क्या बन जाएगा मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं अभी वुल्फ वे में आपके सामने मैं दिखाऊंगा इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर, ठीक है। तो ये फिर से ये अभी तक हुआ नहीं है, बट पॉसिबिलिटीज़ है। जब वो जो भी कोई स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो में अगर मैं होल्ड रखता हूँ या तो जो भी स्टॉक अगर मैं पोर्टफोलियो में बाई करता हूँ तो फिर मेरे को देखना रहता है मेरे हिसाब से, मतलब जो भी है कि वो स्टॉक कहाँ जा रहा है, कैसा जा रहा है, कैसा नहीं जा रहा है, ठीक है। तो ये जो पिंक लाइन का आपको जो मैंने बताया था, आ, मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ क्योंकि जो मेरा इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर है ना वो काफ़ी दूर हो जाएगा, क्योंकि अगर हम इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर अगर मैं जैसा कि मैं आपको बताया था ड्रॉ करने के टाइम पे यहाँ पे राइट शोल्डर हो जाएगा, बाद में ये ये हो जाएगा, बाद में उसका लेफ्ट शोल्डर हो जाएगा, बहुत दूर हो जाएगा। तो बेटर है कि हम वहाँ पे नहीं जाएंगे, क्योंकि मैं सोचा था वीडियो में जाके एडिटिंग करूँ, पर यह एडिटिंग करने में बहुत टाइम चले जाता है। बट एनीवे जो मैं है वो आपके सामने है, जो पॉसिबिलिटीज अभी दिख रहा है वो देखेंगे, जब वो वुल्फ वेव का टारगेट अचीव करता है उसके बाद फ्रेश लुकआउट देखेंगे, ठीक है। तो उसके लिए मैं फिर से सॉरी बोल रहा हूँ, जो इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का जो मैं पैटर्न ड्रॉ कर रहा था ब्राउन लाइन का, जो भी कोई स्किप करके यहाँ तक आया रहेगा उनके लिए वो बाद में देखेंगे हम, ठीक है। तो ये जो स्टॉक बनता है बाई, जो भी लेवल्स बोला है वो लेवल्स पे ध्यान दीजिए। मीनवाइल मेरा यहाँ पे नया एक यूट्यूब चैनल है, मैं इसका लिंक पोस्ट करूँगा। ये commodity forex related UK stock exchange के बारे में है, अभी तक एक्टिव नहीं है, थोड़े दिन में होगा। तो जिस किसी को पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। और ये ओवरऑल मेरा डिस्क्लेमर है, ठीक है। मैं फिर से जो इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का जो मैं पैटर्न बना रहा था उसके लिए सॉरी, दो या तीन बार बोल दिया हूँ, क्योंकि कोई सुने नहीं सुने पर सुन ले, एक बार ध्यान दे दीजिए इस पर कि वो बाद में देखेंगे। वीडियो आपको पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। आपको ऐसा लगा किसी के साथ शेयर करना तो आप शेयर भी कर सकते हो। Thank you.